नमस्ते, सश्रिया काल, सलाम वालेकम, गुट मॉर्निंग, औरे आप कहेंगे आज मैं को क्या हो गया है, लर्निंग क्यों प्या आज इतने सारे वर्ड्स ग्रीट के लिए, क्यों वही, क्या है आज, तो देखिए, आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं, वो ग्रीटिंग से ह ग्रीटिंग मतलब अभिवादन, अंग्रेजी में अभिवादन कैसे किया जाता है, how to greet in English, आज हम वो जानेंगे, तो देखिए, हिंदी में तो चाहे हम सुबह मिले, चाहे हम दोपहन मिले, चाहे हम शाम मिले, हम लोग नमस्ति करते हैं, प्रणाम करते हैं, या फिर को भी according to time किया जाता है, कैसे किया जाता है, जानते हैं, मैंने हर्च रिटेल में बताई है, और वे beginners के लिए है, यानि कि जिसको बिल्कुल भी English नहीं आती, उसके लिए आज फर्स डे चलिए, let's start, सुबह से दोपहर बारा बज़ तक यहाँ time अलग होता है, सुबह से जो भी हमें मिले, हम उसे ही good morning बोलते हैं, कब तक दोपहर के बारा बज़े तक, ठीक है, दोपहर बारा बज़े से शाम पांच बज़े तक का जो time होता है, उस time के during में, यानि कि between 12 o'clock to 5 o'clock, उस time के बीच में हम जो greet करने के लिए word यूज़ करते हैं, वो है good afternoon, क्या good afternoon papa, good afternoon dear, friend, x, y, z, okay, तो दोपहर बारा बज़े से लेकर पांच बज़े तक के बीच में, हम good afternoon का use करते हैं, clear? अब देखिए, शाम को पांच बज़े के बाद, ठीक है, शाम को पांच बज़े के बाद, जो words यूज़ के जाते हैं, विश करने के लिए, घ्रीट करने के लि सोने तक, ठीक है, जब हम रात को किसे से मिलते हैं, सोने से पहले तक हम लोग good evening का use करते हैं, ठीक है, अब रात को सोने से पहले और विदाई के समय, यानि कि जब हम अपने घर पे मान लीज़े, हमारे जो दादा जी हैं, या हमारे पापा अपने रूम में सोने जा रहे हैं और हम अपने रूम में सोने जा रहे हैं. Then we say good night, good night papa, good night mama, have sweet dreams, like that. हम यह words यूज़ करते हैं. या रात को हम किसी party में जाते हैं, किसी function में जाते हैं, तो विदाई की समय, जो हम किसी से बाइ कह रहे होते हैं, रात को, तो हम उसे कहते हैं good night, क्या बोलते हैं? तो आपको यह सब ध्यान रखना है, तो next देखिए, दिन में किसी भी समय, पूरे दिन में किसी भी समय, जब हम किसी से मिलते हैं, और यह बोलते हैं, अच्छा चलते हैं, तो हम बोलेंगे, good day to you, क्या बोलेंगे उसे, good day to you sir, good day to you ma'am, जो भी आप किसी को address करना चाहें, वो, and next आप बोलेंगे, have a nice day sir, क्या बोलेंगे आप, have a nice day sir, तो यह है, जब हम किसी से पूरे दिन में जब मिलते हैं, ठीक है, अब next है, किसी से मुलाकात के समय, जैसे मालीजे, दो persons हैं, रमन और रोहित खड़े हैं, रोहित रमन को अपने फ्रेंड मनन से मिलवाता है, रोहित एसा कहना जो है, वो etiquettes कहलाते हैं, English में, good manners कहलाते हैं, जो हम किसी से भेंट करते हैं, किसी से meeting करते हैं, first time मुलाकात करते हैं, तो ऐसा कहना, please to meet you, nice to meet you sir, nice to meet you ma'am, तो यह आपको याद रखना है, और आप इसे use करेंगे, आप इन सब चीज़ों को आज ही use करना, ठीक है, informal greeting informal greeting का मतलब अनौपचारिक अभिवादन यह तो सब थे formal जब हम बाहर के लोगों से मिलते हैं जब हम अपने ही मित्रों से अपने घर के लोगों से अपने भाई बेहनों से बराबरी के लोगों से मिलते हैं तब हम लोग हेलो हॉआ यह बasında कर सकते हैं नेक्स एक बीदाई के समय करें तो कि गटैम हो गया है कि हम आप को गाय फेसि-पाय हो श्रॉक कि कल मैं फिर से आप एक नया वीजियो लेकर आने वाली हूं तो इसी के साथ मैं आपको कहते हूं गुडबाई और आपको अच्छा लगे तो आप इसे सब्सक्राइब जुरूर कीजिएगा थेंक्यू रहा हुआ